जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज बहुत सारे लोगों को दीपावली के ठीक एक दिन पहले income tax department ने मैसेज भेजे हैं, टेक्स्ट मैसेज आईटीडी सीपीसी, यानी कि सीपीसी इनका सेंट्रलाइज प्रोसेसिंग सेंटर जो होता है बेंगलोर के अंदर, वहाँ से ये आए हैं। ये दोस्तों ऑटो जनरेटेड एसएमएस हैं। इसमें लिखा है आपका, सबसे पहले इन्होंने लिखा है आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर, जिस एक्नॉलेजमेंट से आप अपनी आईटीआर भरते हैं ये एक्नॉलेजमेंट नंबर इन्होंने लिख दिया है। इसने लिखा है फॉर असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस, मतलब इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस की जो आईटीआर आपने भरी थी वो दोस्तों कोर्ट हो चुकी है एज डिफेक्टिव। डिफेक्टिव का मतलब है कुछ ना कुछ कमी आपने उस आईटीआर में छोड़ दी है। दोस्तों जब भी आपकी आईटीआर डिफेक्टिव होती है तो एक नोटिस आपको 139(9 सेक्शन के अंदर आता है और इन्होंने बोला है हैज़ बीन ईमेल्ड, कि आपको ये ईमेल कर दिया गया है। दोस्तों ये बोलते हैं काइंडली रिस्पॉन्स, आप उसका रिप्लाई हमें दीजिए। तो दोस्तों जब हमने इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर के एसएससी का देखा तो ये देखिए ग्रॉस रिसीट का इन्होंने डिफरेंस बताया है। यहाँ पे ये बोलते हैं the gross receipt shown in form 26 S are higher than the total receipt जो आपने अपनी आईटीआर के अंदर शो की है। और आपको बोल रहा है कि TDS has been claim in the return of income field, thus file credit of TDS being claim in the return of income, the corresponding receipt are not fully disclose. ये बोलते हैं कि आपने अपनी रिसीट है छब्बीस एस के अंदर जो हमने डाटा दिखा रखा है, आपकी ऑनलाइन इनकम आ रही है, वो आपने नहीं दिखाई है। फिर हमने इस असेसी की जाकर के इनकम टैक्स में जो आईटीआर का जो डिटेल के अंदर फॉर्म होता है वो हमने चेक किया। तो ये आप देख सकते हैं फॉर्म 26 एस के अंदर इस डिडक्टर का ये 10 नंबर है और इसने जो अमाउंट पेड की है वो मैं आपको जूम करके और दिखा देता हूं। दोस्तों ये देखिए बीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये। अगर आपको हिंदी नहीं आती है तो twenty lakh fifty six thousand six hundred forty seven, मतलब बीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये हमारे दोस्तों ऑनलाइन इतनी इनकम आई थी। इसके अलावा और कोई इनकम नहीं आई थी। और ये सेम की सेम अमाउंट आपको पता होगा जीएसटी की टर्नओवर की डिटेल भी जाती है, बीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये की टर्नओवर हमारी जीएसटी के अंदर थी। और इनकम टैक्स के फॉर्म में जब हमने डिटेल के अंदर दिखाया तो ये देखिए दोस्तों रिसीट के अंदर बीस लाख छप्पन हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये, मतलब हर जगह हमारा बिल्कुल सही था। जीएसटी के अंदर, आईटीआर के अंदर, छब्बीस एस के अंदर सारा का सारा डेटा हमारा सेम है। लेकिन फिर भी income tax department न जाने क्या चाहता है, एक टैक्स पेयर की, एक टैक्स प्रोफेशनल की दीपावली ख़राब करने पर तुले हुए हैं। हमारे को आज इतने सारे मैसेज आए, लोग हमसे पूछ रहे हैं, जवाब मांग रहे हैं कि सर आपने हमारी रिटर्न गलत भर दी है, हमारा वन थर्टी नाइन नाइन के अंदर नोटिस आ चुका है। हालांकि पंद्रह दिन का टाइम होता है इसका रिप्लाई करने का, लेकिन हम क्या रिप्लाई करें जब सारा का सारा डेटा ही हमारा सेम है। तो income tax department से भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं, अननेसेसरी पैनिक क्रिएट करने की बजाय आपको टाइमली आईटीआर को प्रोसेस करना चाहिए। ये लगभग लगभग ऐसे लोगों को आए हैं जिनकी तीन तीन महीने से, चार चार महीने से आईटीआर प्रोसेसिंग नहीं हुई थी, उनकी आईटीआर प्रोसेसिंग रोक रखी थी या उनका कोई भी रिफंड था। तो आपको भी अगर इस तरह का मैसेज आया है दोस्तों तो पैनिक नहीं होना है। आपको क्या करना है, सिंपली इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर के 139(9) का रिप्लाई दे देना है। चाहे आपका डाटा बिल्कुल सही है फिर भी आपको एक बार ये रिप्लाई तो देना पड़ेगा, नहीं तो आपकी रिटर्न डिफेक्टिव हो सकती है। ये माना जाएगा कि आपने आईटीआर भरी नहीं है। किसी भी तरह की कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। किसी भी तरह की प्रोफेशनल हेल्प के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर सब्सक्राइब हमें करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।